मेरो आत्मियत आज मानव सात्ते उपसुत्र चार मां चार्चा गर्चु गई को सुत्र मां अनिश्ची ततालाई देह का थें। आजको सुत्र हो द्रिष्टी कोण अब हामले इसतु द्रिष्टी कोण बनावने छाउं। एस बाउदित्ता एस विवेक इले एती सहज ब्यक्तित्तो बनाई दिने छाउं। जुन ब्यक्तित्तो आज सम्मा निर्मार नहीं भाये। जो इस सुरिय ब्यक्तित्तो छन केबल हाथ को अउलामा गन्न मिल्ले मात्र। जो भित्र गयर फिर हामरो लागी बाहिर आये। और धेरे पनी उहां गये का थिये। धेरे ले पाये का थिये यो अवस्था। तर उनिहरु हामरो सामु आये ना। फिर बाहिर आउना चाहे ना। किने कि यहां युटा भेद बन्चा। इदुई आयाम को यहां भेद बन्च। यहां डरलाक दो खाडल छो। यही दिश्टी कौन नबंदा को खाडल होय। जो इश्वरी अवस्थामा गये रा उनिहरुले बाहिर को रूपलाई। देखे रा आउना चाहे ना। यहां कोही पनी मानिश ले बुजदाई ना। मानिश लाई एस ज्ञान दी रहे। फेरी इश्वरी अता सम्मलाना संभब छाई ना। ठाने आये ना। रयो सत्ते पनी हो संभव छाई जो आये तो उन्हें होले जुन ग्यान दिये फेर हमें तेही ग्यान को पछी धर्म संप्रदाय को पागल पन्मा पाखन्द पन्मा समेतियों न ग्यान न बहुत न तियो अनुभा भाय मिला भायो तो तो भाय तर कम से कम जानकारी पाईयों सिच्छा पाईयों यो हमरो लागी उपलब दे न भाय पनी तेस बेक्ति को लागी परम उपलब दियो जो तेस लोक मा गयर एस लोक मा पनी आये मानिस को लागी मानिस लाइब भने रह जासले ज्यान दिये कि यो हमरो लागी तो कहीं फाईदा जनक भाय न आमिले थर्मसंप्रदायला अपनायों रग्यान लाइव उप्रिक्ष्या गर रख्ये बल थर्मसंश्कार को इस्तो नारग की धन्दा जेली रह काच्छों तन्दा गर नेले नगर नेले मानने ताको ठानने ताको इस्तो बिच्छिप्त ता आमिले भगी रहे काच्छों जो आय जो आय नान तेस परम इस्तितिको मानव को सबई बंदा सर्वत्च विकास को स्रिने मांगायरा जो बहिर आय या आय नान यो बंदा पनी महत्त पुन अरुमानिस को बेक्तित्तो एती बिभस्ष तरीक काले नस्ट भयो अरुमानिस को जिबन एती बिभस्ष तरीकाले हत्या भयो यो हत्या आफेही गर्यों या फेरी अरुली गर्यों एउटा मानने तहाँ छो बेक्ति निर्भर जन्मिन छ उसलाई और काईडा रोशको बुद्धी नबंद सम्मों को इस्तिती हो जिमिवार त्यों परिस्तिती यो मानने तहाँ यो सत्ते तहाँ जो 14 बर्ष बंद कम मेरे मां बांचेर गए उनिहरों को लाइगी तहाँ ठीक हो जो बुद्धी बनी सके पछी 14 बर्ष बंद धेरे बांचेको उसको लाइगी यो सत्ते तहाँ होई न इदी बुद्धी बनी सके पछी कम से कम 14 बर्ष को हारा हारी मां सबही मानिसको बुद्धी बन्छ तियो बुद्धी जुन बुद्धी मस्वयम जिम्यलार छुहाई जशिली जिबन लाइग देख स देखना सक्ष यो बुद्धी बनी सके पची मात्र एक बर्ष एदी बुबांचेको छ बने जिम्यवार बेक्टी जिम्यवार हो परिश्थिती यहाँ एक पैशा को पनी मुल्ले राखताई जिम्मेवारी तारमा तो दोसी बेक्ती नहीं हो एदी चौद बर्स काटे राव इसले एक बर्स मात्र बिटाउं छबने पनी रो उस शरीर छोर्द छबने पनी दोस तही बेक्ती लाई जान्च एदी उस अज्यानी छब एस अज्यान्ता को दोस बेक्ती नहीं रहन्च अतह पहिला जिबनला ही सम्हालाउं सो जिम्मेवार बनौ राजको शुत्रमा चौंथ अब्यास दिश्टि कौण बनाउं नहीं साधन मानिस लाहीत यो कामे लाग दाई ना जसले चैतनने ताको ज्याननको मक्चको अनुभाब गरेकोच उसको लागी मात्र है यो काम आऊओंछू जसक़ बोध की हो ग्याण की हो तयो चैतनेता क्यों इससोरी अता कि हो तिसको ठोरे गि третьज्यलक चैनہ अनभौव चैनह भनेता यो सुत्र उसको लागी काम आऊँ दयना तै बनी उसकर ज़ंता आहूं हुस्पिक्ष है उसले यो पनी जानकारी मा लिनाव सेख छो अथा यो चौंत शुत्र सबाईको लाइकिक महत्तो पुना छो अब हमीले अस्तिक तो लाई पनी बोध गर्यों सुनने तालाई चैतनने तालाई ध्यान द्वारा चिंचन द्वारा जुन्सुके रूपले गये का तीन ओडा सुत्र मां हमीले एदी ठीक संग अभ्यास गरेको भाई अब शिपनी हमी एस चौंत सुत्र को लाई जी लाइक छों ताब दिश्टी कोण बनावन पर्यों यस दिश्टी कोण बनी पछे फेरी शुर मानव बिश को जुन बिश मा खाडल बन छो धेरे मानिस एस खाडल बाट पार तर्न ने सब्दाई नाँ जो ज्ञानी भय बोधी भय उत उनिहरू फेरी संसार को लागी आउन चाहां दाई नाँ मानिस ले बुझ दाई नाँ जुन ज्यान दिये पनी मानिस लाई ज्यान दिये र उसलाई एस अनुभव दिना असंभव सा मानिस ले बुझ दाई नाँ तो उनिहरू आउन चाहां नाँ फेरी कोई आये मात्र जानकारी मात्र भय पनी दिऊ फेरी हामी उने हरू लाई धर्म संप्रदाय को पागल पन भित्रसा मेटे हूं रहामी येती बिचिप तरूपले धर्म लाई धन्दा बनायर तेस ध्यान लाई उपिच्या करदाई इस्तो मुर्खता माँ बांची रहे कजू तो तेस ज्यान पाए पची फिर अरूलाई दिन बाहिर आऊनू साधान रूपम आऊनू तियो अरूमानिस को लागिता खात नहीं भयो यहाई ना उनिहाबले जे दिये यह मुले वांच एस लाई ने आधार लेर एस ज्यान लाई एस उपदेश लाई उसले एक साधन को रूपमा अवजार को रूपमा उपाय को रूपमा उपयोग करदाई उँ जिबन को बिकास मा तेस परम लक्षे समझान सकने थियो एस इसाबलेता यू महत पुणा थियो मानिस गय ना मानिस फसियो एसको जिम्मिवार पनी मानिस नही हो तो जो इस्चोरी अवस्थाको थियो जसले उस पार पाट येस वार लियार गयन दियो उँ जवाफदेई छाई ना इहान धर्म संप्रदायको धन्दामा फसनु माननेतामा फसनु संस्कारमा फसनु उस इस्चोर को दोस होई ना येसमा ओ बागिदार बनने छाई ना जवाफदेई बनने छाई ना तिमें जतिनी चितकार गरोष उजिम्मिवार छाई ना उसले ज्ञान दियेको हो तिम लाई ना की माननेता र चितकार गर्न बनेको उसले ज्ञान दियेको धर्मको नामा विशुद्ध ज्ञान भन्दाबायक और कही पनी है ना तो ज्ञान बिक्ति स्वेमले अनुभब को अनुभब को अनुपने छाई इस्वोर को कुने पनी हाथ रहने चाई ना तरमानीस मागी रहेको चाई संपून धर्म संप्रदाएको हालात यही ना रग्येता माच माग माच इच्छा माच उसले तेस इस्वोरी ब्यक्ति संग माई रहेको चाही रहेको उसले ते ज्ञान दियेको तेस ज्यान दाई उपाहेको रूपमा उपयोग मा लियार आपनो जिबन को बिकास गर देए उसले इस्वोरी इस्तितिकुत अनुभाब आफेई गरने हो अत है यहां यहां दिश्टिकुण बने हो अपने तेओ इस्वोरी ब्यक्ति बाहर आवन अपनी सहच बनने छा सबही शूरे बेक्ति उस पार देखी एसु वार आउने छन और एसु वार का लाई पन यो जानकारी महत्तो पुनाच के बल हाथ मा गन्न सकने बेत्ति मात्र उस पार बाट एसु वार आए रा मानिस को लागी काम लाए फेर इतियो एति बीचिप्त रूपमा धर्मसंप्रदाय मा गयो इसमा उनी हरू दोशी छाए ना मानिस नहीं दोशी च यो कुरा लाई जान देई अब अप्यास मा लागो अब इस प्रकित दिलाई देखनू परे अब अपनू दिश्टिकोंड बनावनू परे सारा मानितालाई फालनू परे सारा सिच्छा सारा ज्यान जसले दियो आमिले मानियों या बाले काल देखको संस्कायार आमिले मनन बाद देपारेओ तो जे सुकेई होस्ट तो आब हम्र हातमा बुद्धी छाओ अब त्यु सबाई भ्यालाउं और अफे इले प्रयोगात्मा पर्योग मा लें जानाउं इ फे वले देखे रहा नहीं, ते अनुभाब गार्ने हो। अब अपनो दिश्टेकुन अपहले बनाणु पर। यहां कोई दिश्टे कॉण उधारो तियो जती सुके सत्य होस उपदेश होस या जे सुके होस ज्यान नहीं होस या सिदान्त होस जे सुके होस पेसलाई अलग गरेरा फैले देखने परे बाहेरी विचार को रुपमा देखने हो आखा द्वारा कान द्वारा बाहेरी रूपमा नहीं है मिले इसरी देखेर आर्जन गरने पने छा अब पूरा सब्द बाता नहीं अज सम्मम मिले को ज्यान ज्यासला है मिले ज्यान सब्द बे उपयोग गर्छों। आज सम्मम मिले को सिथ्या जानकारी थे सबही फालं ज्यासम अनुभव चाईन। जसलाए आफेले स्वेम जानिये को होई ना जुन स्वेम आपनो मत होई ना आपनो विचार होई ना आपनो दिश्टिकोर होई ना तियो सबै हटाम रा आखा बाताने कान बाताने शुरू करूँ अभ्यास लाए अखा कान शरीर बाताने इंद्रिये मंडल को इस शरीर बाताने विशुद्ध बनो स्वेम मा बनो रभित्र सम्म बोद सम्म ज्यान सम्म साक्षि सम्म यही विशुद्ध दाले स्वेम को मत द्वारा स्वेम को देश्टिकून द्वारा स्वेम को अनुभाव लाई विश्तार गड़ दाइए अपनो मारग अभैतार गड़ू अब कसरी देखने बाहिर आखार कान ले नहीं हानुदे मुख्य ज्ञान को यो चेतन ग्यान को मुख्य द्वी अंग मांचों सुनेरा रद देखेरा एशरी सुन्नुँ एशरी सुन्न्ना सुन्दा सुन्दै मुघ दा बाहिर oh को खाले বख कन ओैसे है कुने शब्द को अल्जण होस्ट तेहां कुने मन्य विचार को फिसुद juste देख देख दर देख द Curt failure मज़त अब ज्ञान को हैसियत ले इस परकिर्ति को दिश्टि कोण बनाऊ। परकिर्ति ले जुन कारे आपुमा कारे रत छो फेरी आपु देख नी वाला जो अस्थित तो गत बोच चैतन नेता सुन नेता तो इस शुरिये इस्थिति तो साच्छे को इस्थिति इसले इस परकिर्ति जगत को कारे लाइद देखनों अब यहां दोई हुन से बाहीरे कारे रहे को परकिर्ति तो अपुमा देखने वाला अस्थित तो फिर आप लिनी काम गर्द आपो पनी जगत हो परकिर्ति हो तर यहां दिश्टि कोण देखने को मातरमर्दी चर्छा गरी रहे को अब आहिस औस टित्य भाय Our एस कारेरत जगत पर्कृति खाओं इसली काम गरी रहे घुछ को साओ आया आप देखिने वाला अस्तित्त गत्थ उर्जा आत्म उर्जा व्याप्त भयेखु शयुक्त भयेखु एस जगत संगई पर किति संगई तो व्याप्त अच रपूरा जगत और किति यही आत्म अन्मोक्ष एस तो खाल को दिश्ठिकुण जहां बाट Bennett युँ सुर्वात भयो युँ स्रिष्ठी सिर्जानां भयो अस्तित्त ओ एसमां व्याप्त ऍच रप फेरी युँ सिस्टि पणी यही बाट भयराएकुचा जी भयराएकुचा जुन संचालीं च जुड़ाएकुचा जीबन माँसफेरि तो उही अस्तित्त तर् जैतन्नी बद्दच इसरी देखनू जगतले काम गरी रहेगोच मा देखने वाला हूँ मा सांक्छी हूँ मा अस्तित्त हूँ अभा जब शांक्छी बणच और यू दिस्ति कॉन लाए आभा हर जानकारी गत्त हूँ मा सिक्छाको रूपहं बाहीर सम्माने इति सहास रूपह एति सरल रूपहँ उपयागमा ल्याँ आभा तरी स्तित्त गत इस्तिति राथ गत्त जाख यो एस बिजमा खाडाल नब बनस एवड़ा दिस्टे कूर द्वारा इसको खाडाल मेटना सकींच जब यो खाडाल मेटना सकींच ताब उस्पार को तेस इस सोर पनी सहजरुपमा मानिस को लागे आउना सब्छ रमानिस बनी सहजरुपमा तेस इस सोर को लागे लालाइत बनने चा जिबन विकास को लागे लालाइत बनने चा अस्तित्त को लागे लालाइत बनने चा आत्मा को लागे लालाइत बनने चा तेस दिस्टिकून को लागी कांग देखी आखार देखी बाहरी इंद्रिय देखी फित्र सबहे लाई इसरी अभ्यास गरों तिसमा आफनु पन आफनी सुभाव आफनी अभ्यास आफनी लगानी आफनी मत आफनी विचार आफनी अनुभव सबहे को आफनी जेच तिसलाई स्वेम गे अनुभाव अन्तत अफनी अनुभाव मालायर परमारीत गरूं रहोड़ा दिश्ट कोण बनाऊ बाहिर रभित्रकूं आजगुलाई ये दिने